Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. गर्मियाँ आ गई हैं तो अब हमने इनको मूंगफली देना बंद कर दिया है और अब हम इनको खरबूजे के बीज देते हैं, जो कि छिले हुए नहीं हैं, ये बिना छिले खरबूजे के बीज हैं जिनको ये छील कर खाती हैं, क्योंकि गिलहरी को अपने दांतों को शार्प करना होता है, उसके लिए इनको छील कर खाने में ही फ़ायदा रहता है। इसीलिए इनको छिलके वाले ही आप खरबूजे के बीज या तरबूज के बीज दें, उनको छील कर ना दें। तो आज हमें अपना काम बीच में ही रोकना पड़ा, जो कि अलामांडा की रिपोर्टिंग हमें करनी थी, इसको ग्रो बैग में शिफ्ट करना था, लेकिन जो जहां था सामान वो वहीं का वहीं रखा रह गया। और ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जब शाम के समय हम अपना काम कर रहे थे गार्डन में, तो एक गिलहरी आई और वो काफ़ी भूखी लग रही थी। तो फिर हमने, हम वैसे सीड्स ऐसे ही डालकर रखते हैं छत पर, तो वो जब आती हैं जब वो खाकर चली जाती हैं। सुबह भी काफ़ी सारी गिलहरियाँ आई थी, लेकिन शायद ये नहीं आ पाई होगी, तो इसको देखकर ऐसा लग रहा था कि शायद इसको बहुत ज़्यादा भूख है, क्योंकि ये डरी हुई तो है क्योंकि नई गिलहरी है, लेकिन ये भाग भी नहीं रही थी और बुलाने पर एकदम से आ भी गई। तो थोड़े से सीड्स हमने डाले थे, लेकिन बंदर आया और वो सारे बीज खा गया, तो ये उन्हीं को ही ढूंढ रही थी। तो दोबारा से हमने फिर इसको थोड़े से बीज और डाल दिए, जबकि आप साइड में देखेंगे तो उधर की तरफ छिलके पड़े हुए हैं, जो कि पहले काफ़ी सारी गिलहरी आकर खाकर जा चुकी हैं। हर बार हम वीडियो शूट नहीं करते हैं, तो अभी ये वीडियो इसलिए शूट करी क्योंकि हम अपना गार्डन में काम कर रहे थे, रिपोर्टिंग करनी थी और फिर ये शाम के नंबर में आई। तो आपको ये बताना है कि जब भी कोई गिलहरी शाम को आए, जैसे दिन में आती है तब तो वो अगर उसको जरा सी आहट होती है तो वो भाग जाती है, फिर दोबारा आ जाएगी जब आप चले जाएंगे तो। लेकिन अगर शाम को गिलहरी आए तो उसको दाना ज़रूर दीजिए, अगर आपको लगता है कि उसको भूख लग रही है, क्योंकि शाम को फिर इन्हें अपने घर ही जाना होता है और शाम को फिर ये पूरी रात भूखी रहेंगी, तो वो भी इनके लिए सही नहीं है, क्योंकि सुबह को तो ये भागकर दोबारा भी आ जाती हैं दोपहर तक या उसके बाद तक शाम तक, लेकिन जब दिन छिपने को होता है तभी अगर आई हुई है तो ये हड़बड़ाहट में आती है, जिसमें इसको दाना खाना ही होता है। तो हमने इसको तुरंत से दाना दिया और ये इतनी डरी हुई थी, बंदर आके इसके दाने खा गया, सारे बीज खा गया, फिर भी ये वापस आ गई। इसका मतलब ये था कि इसे काफ़ी ज़्यादा भूख थी और इसी वजह से फिर हमने रिपोर्टिंग बंद कर दी और थोड़ी दूर हम खड़े हो गए। देखिए दिन भी छिपने वाला है, सूरज अस्त हो चुका है, फिर भी ये यहाँ बैठकर दाना खा रही है, यानी कि इसको बहुत तेज़ भूख लगी है और इसकी ज़रूरत है दाने खाना। तो खरबूजे के बीज रखने के बाद हम साइड में हट गए और इसको खाने दिया और फिर ये पानी पी के इतनी जल्दी भागी, वो वीडियो तो हम शूट ही नहीं कर पाए क्योंकि इतनी जल्दी इतनी फुर्ती से ये भाग कर गई। तो इतनी जल्दी भागने का जो इसका तरीका था वो यही था कि जल्दी जल्दी खाना खाया, जल्दी जल्दी पानी पिया और जल्दी से अपने घोंसले की तरफ ये भाग गई। अभी जो बंदर इसके सारे दाने खाकर चला गया था वो बहुत दूर जाकर देखिए कहाँ बैठा है। तो यही वो बंदर है जो भी इसके सारे दाने खा गया, अकेला आया और हम ऐसे ही प्लांट्स में अपना काम कर रहे थे और देखा कि अभी तो गिलहरी खा रही थी और अभी ये खाने लगा है।
तो वो भी खा गया। तो उसके बाद अगर इस गिलहरी को भूख नहीं होती तो ये वापस से चली जाती क्योंकि दिन छिपने को था, लेकिन इसे भूख थी इसीलिए ये वापस से आई और इसने बीज ढूंढे, वहाँ पे बीज थे ही नहीं, फिर हमने दोबारा बीज डाल दिए। तो यही आज आपसे शेयर करना था कि शाम को अगर आपको गिलहरी इस तरह से दिखाई दे तो उसको ज़रूर कुछ आपको देना चाहिए। तो अभी होली के लिए जो हमने कलरफुल बंधनवार बनाई थी उसको हमने अब गार्डन में लगा दिया है और ये गार्डन में लगी हुई बहुत खूबसूरत लगती है, ख़ास तौर से जब हवा चलती है। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Thank you.